आज के इस वीडियो में हम आपको नाइन्थ क्लास का हिंदी गोधूली भाग वन, इसका gadkhand का अध्याय ग्यारह दस तक का पूरा सॉल्व हो गया, बता दिए, समझा दिए, प्रश्न उत्तर भी बताए। इसमें हम ग्यारह जानेंगे sukhi Nadi का पुल। इसमें हम जानने वाले हैं, इस पूरे Chapter को आपको पढ़ाएंगे, मुख्य मुख्य पॉइंट्स आप समझिएगा, मजा आएगा, और question answer भी इसका हम बताने वाले हैं। तो पूरा समझा कर छोड़ेंगे, तो लास्ट तक आप बने रहें। वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लेलिस्ट जरूर देखिएगा, आपके काम का बहुत सारा वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। ध्यान दीजिएगा, sukhi Nadi का पुल, लेखक हैं रामधारी सिंह दिवाकर। ध्यान दीजिए, प्रस्तुत कहानी sukhi Nadi का पुल गांव के सामाजिक ताने बाने में आए बदलाव की कहानी है। अब ये कौन सी कहानी है? sukhi Nadi का पुल जो है गांव के सामाजिक ताने बाने, लोग ताना देता है ना, कोई चीज़ आपको दिए, आप ताना दे दिए कि हम आपको ये दिए हैं वो दिए, वही ताना बाना, तो उसमें जो बदलाव आया उसी की ये कहानी है। कहानी के मूल में लीलावती अर्थात बुच्ची दाई की वह जमीन है जो उसे विवाह के समय पिता ने दान दी थी। अब देखिए, कहानी मूल रूप से आ, किस कारण से झगड़ा होता है। लीलावती, जिनको उनका भाई बुच्ची दाई प्यार से बुलाते थे, उनको जो है बुच्ची दाई को विवाह के समय उनके पिताजी दान में एक जमीन दिए थे, उसी जमीन का झगड़ा है, वही कहानी का मूल है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। देखिए आगे है, गांव के रेलवे स्टेशन पर गाड़ी जैसे ही, गांव के रेलवे स्टेशन पर गाड़ी जैसे ही रुकी। अब लीलावती जो है अपने मायके आ रही है, ससुराल से मायके, मम्मी पापा के घर आ रही है। ठीक है, तो, तो स्टेशन पर गाड़ी रुकती है। लीलावती उत्साह भरे मन से आगवानी के लिए नैहर से आए लोगों को प्लेटफॉर्म पर देखने लगी। अब जब भी लीलावती आती थी तो वह देखती है, देखिए ससुर ससुराल से नैहर आने के बाद लोग देखते हैं कि हमको लेने के लिए कौन कौन आया है। तो लीलावती बड़ा खुश मन से देख रहा है कि नैहर से भैया भतीजा कौन आया है हमको यहाँ से रिसीव करने के लिए। ठीक है, आगवानी में आए भाई दोनों भतीजे सुरेश नरेश तथा एक अपरिचित को देखकर, अब आगवानी में कौन कौन आए थे, भाई आए थे और दो गो भतीजा सुरेश और नरेश आया था। दोनों को देखकर ऐसा लगा जैसे मानो, दोनों को देखकर उसे लीलावती को ऐसा लगा जैसे मानो सूखी प्यासी धरती पर बादल बरस गए हो। अब होता क्या है, भाई उसको रिसीव करने के लिए आया, तो सोचिए बहन को भाई और भतीजा रिसीव करने के लिए आया तो ये अलग ही खुशी की बात होती है। ठीक है, तो उनको लगता था ऐसे लीलावती को कि सूखी धरती प्यासी धरती पर क्या हो गया, बादल बरस गए। स्टेशन के बाहर जीप लगी हुई थी, स्टेशन के बाहर जीप लगी हुई थी, जिसे देखकर लीलावती उदास हो गई। स्टेशन के बाहर लगी जीप को देखकर लीलावती उदास हो गई, क्योंकि उसने सोचा था कि टप्पर वाली बैलगाड़ी या औहार वाली बैलगाड़ी आई होगी। बैलगाड़ी में पहले सवारी होता था तो ऊपर में टप्पर लगा हुआ रहता था, मतलब झांपा होता कि बारिश से और धूप से बचे। तो लीलावती सोची कि टप्पर वाली या औहार वाली बैलगाड़ी होगी, लेकिन जीप को देख करके लीलावती न खुश हो गई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए।
आगे ध्यान दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए आगे है, सुरेश यह कहते हुए ड्राइवर वाले सीट पर बैठ गया कि जीप अपनी है बुआ। सुरेश क्या था? भतीजा था, ठीक है, लीलावती का। तो सुरेश यह कहते हुए बैठ गया ड्राइवर वाली सीट पर कि जीप अपनी है बुआ, और नरेश ने जेब से कोई काली सी चीज निकाली और झट से तौलिए में लपेट लिया। और नरेश जो है जेब से कोई काली सी चीज निकालता है और तौलिए में तुरंत लपेट लेता है। काली सी चीज क्या है, आगे बढ़ते हैं। बुआ जिज्ञासा भरे शब्दों में पूछा, क्या है? कुछ नहीं, पिस्तौल है। जब बुआ जो है पूछता है किससे, नरेश से पूछता है कि ये क्या है, तो वह बोलता है कुछ नहीं बुआ, पिस्तौल है। आपको पता होगा पिस्तौल, आजकल लोग अलग अलग नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। अब पिस्तौल का नाम सुनते ही बुआ चौंक पड़ी। आपको पता है महिला लोग खास करके पिस्तौल कोई भतीजा रख रहे, बाप रे कितना खतरनाक बात है, पिस्तौल क्यों पिस्तौल रख रहे हो? तो बुआ चौंक गई। भैया ने मुस्कुराते हुए कहा, तब लीलावती की जो भैया थी बुच्ची दाई को कहा, इसमें अचरज की क्या बात है बुच्ची दाई, पिस्तौल है तो इसमें क्या आश्चर्य की बात है बुच्ची दाई। भैया के मुंह से बुच्ची दाई संबोधन सुनकर वह प्रेम रस से सरोबोर सराबोर हो गई तथा अपने भाई की ओर गौर से देखने लगी कि गांव में कैसा परिवर्तन हो गया। अब भैया जो बुच्ची दाई बोला इस शब्द आप बताते हैं प्यार से घर में बचपन में बुच्ची दाई बोलते थे, शादी के इतने दिन बाद आ रही है तो भी भैया उसे बुच्ची दाई बोल रहे हैं। तो सोचिए कितना बड़ा परिवर्तन हुआ, ये सुनकर उसका मन जो है प्रेम से सराबोर हो गया। अब वह गांव में इतने दिनों में हुए परिवर्तन को देख रही है। कौन? लीलावती गांव में क्या क्या परिवर्तन हुआ उसी को देख रही है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए कि जीवन भर खादी के कपड़े पहनने वाले अर्थात आदर्श जीवन व्यतीत करने वाले की जेब में पिस्तौल। अब लीलावती सोच रही है कि सोचिए कितनी बड़ी बदलाव हो गई, कितनी बड़ी बदलाव हो गई है। खादी कपड़े पहनने वाले, आ, सादा वस्त्र में, सादा वेश में रहने वाले जो है आज जेब में पिस्तौल लेकर घूम रहे हैं। तो ये कितनी बड़ी बदलाव है। यह समय परिवर्तन की देन है। यह समय क्या है? परिवर्तन की देन है। यह समय परिवर्तन है। ग्रामीण परिवेश विकृत हो चुका है, बदल चुका है, खराब हो चुका है। आरक्षण के कारण अगड़ी पिछड़ी तथा ऊंच नीच की भावनाएं इतनी प्रबल हो गई है। अब आरक्षण के कारण अगड़ी पिछड़ी ऊंच नीच की भावना क्या हो गया, प्रबल हो गया है और स्थिति खराब हो गई। विकृत मतलब होता है खराब होना। स्थिति इतनी खराब हो गई है, गांव की स्थिति खराब हो गई है कि एक वर्ग एक वर्ग दूसरे वर्ग की जान के ग्राहक बन गए। एक वर्ग, देखिए गांव में जातीयता बड़ा ज़्यादा होता है, लोग थोड़ा सा पढ़े लिखे कम होते हैं और जाति के नाम पर एक दूसरे को खून के प्यासे होते हैं। तो जातीयता बढ़ गई है, एक दूसरे के जान के ग्राहक मतलब जान लेने पर तुले हैं। जमीन जायदाद गले की हड्डी बन गई है, मतलब जमीन के कारण गांव में अक्सर, गांव में आप अगर रहते हैं तो आपको पता होगा घर बनाते वक्त इतना झगड़ा होता है जमीन के लिए, एक इंची एक बेता एक फुट के लिए, ठीक है। तुम्हारी वाली जमीन गिद्धों के लिए मांस का लोथरा बनी हुई है। अब गिद्धों के लिए मांस का लोथरा का क्या मतलब है? जब कई सारे झुंड में आते हैं ना गिद्ध और एक ही मांस पर झपट्टा मारते हैं तो जानते क्या होता है, सब लड़ लेते हैं। उस, उसी प्रकार जो जमीन लीलावती को दिया गया था वही झगड़ा का कारण था। अच्छा हुआ कि तुम आ गई, जमीन का कोई फैसला करके ही जाना। अब भैया लीलावती को बोल रहे हैं कि बढ़िया किया कि तुम आ गई, अब जमीन का कोई फैसला तुम करके जाना, ठीक है। जमीन का कोई फैसला करने का मतलब हुआ जमीन को या तो बेच देना या तो तुम्हारा जमीन है कुछ भी कर देना। बुच्ची दाई तेरह चौदह वर्षों के बाद नैहर लौटी, तो यही सब पूछेगा। बुच्ची दाई कितने दिनों के बाद नैहर लौटी है, तो बुच्ची दाई तेरह चौदह वर्षों के बाद नैहर लौटी है। इससे पहले माँ के श्राद्ध कर्म में आई थी। इससे पहले कब आई थी? जब इनकी माँ मरी थी, श्राद्ध कर्म में आई थी। जीप पर बैठी वह ग्रामीण सामाजिकता के विषय में सोचते हुए विचार मग्न हो जाती है। जीप पर बैठे हुए लीलावती जो है अब ग्रामीण सामाजिकता के विषय में विचार करती है, ग्रामीण समाज कैसा होता है, और कि नैहर सिर्फ भाई भौजाई का नहीं होता बल्कि नैहर पूरे गांव का होता है। नैहर क्या होता है? पूरे गांव ही अपना नैहर होता है। देखिए बात सही है, लड़की जब ससुराल जाती है तो उनका गांव ही उनका नैहर होता है, पूरा गांव ही भाई भौजाई होता है, लेकिन एक सिर्फ उसका भाई भौजाई का नहीं होता, उनको पूरा गांव को लेकर चलना पड़ता है। कारण क्या है, अब वो लड़की गांव से कहीं भी जाएगी, शादी हुआ तो कुछ भी गलती करेगी तो उस गांव को गाली पड़ता है, कुछ अच्छा करती है तो गांव को इज्जत मिलता है, ठीक है। ध्यान दीजिए, पूरा गांव होता है, ठीक है, अपने भाई भतीजे के समान होता है, पूरा गांव अपने ही भाई भतीजे के समान होता है। इसी वैचारिक क्रम में उसे ख्वासीन टोली की सहेलिया माँ याद आती है। अब इसी के ख्वासीन टोली की सहेलिया माँ, अब सहेलिया माई कौन है उसकी याद आती है। अब सहेलिया माई नाम देखिए, जिसके स्तन का दूध पीकर वह पली बढ़ी थी। अब ये जो है बुच्ची दाई सहेलिया माई का ही दूध पीकर पली बढ़ी थी। उस समय सामाजिक परिवेश कुछ और ही था और उस समय समाज की स्थिति कुछ और थी, अलग स्थिति थी, ठीक है। आगे ध्यान दीजिएगा, अब आगे क्या बताया गया, बोला गया किंतु इस बार हर कुछ परिवर्तन देखती है। अब इस बार तेरह चौदह वर्ष के बाद आई है तो हर कुछ बहुत सी बदल गया है, चेंज हो गया। नदी पर कठपुला की जगह सीमेंट का पुल। अब नदी पर पहले काठ का पुल था, उसके जगह पर अब सीमेंट का पुल है। नदी में पानी की जगह रेत ही रेत है, बालू ही बालू है, क्योंकि नदी सूख गई है, इसीलिए sukhi Nadi ka pul नाम रखा है। सोचिए, बुआ को गांव बदला बदला दिखाई दिया, मतलब गांव बदल गया है, अलग सा लग रहा है, इसीलिए गांव बदला बदला दिखाई दे रहा है, ठीक है। ध्यान दीजिए, खपरेल की जगह पक्का मकान, खपरेल की जगह पक्का मकान का घर है, बिजली के तार, घर में फोन, फ्रिज, टीवी आदि सारा चीज। लेकिन बुआ तो तरस रही है सखी सहेलियां, नदी, पोखर, खेत खलिहान, नाथ बाबा का थान आदि के लिए। अब सोचिए, क्योंकि टीवी फ्रिज सब बुआ के पास अपने ही वहाँ मुंबई में था, तो यहाँ बुआ किस लिए तरस रही है? सहेली के लिए, नदी पोखर देखने के लिए, खेत खलिहान देखने के लिए, नाथ बाबा का थान था उसको देखने के लिए, क्योंकि इनके साथ बुआ का गहरा संबंध था, बचपन से ना जुड़ी थी, तो इनके साथ बुआ का गहरा संबंध था। अब ध्यान दीजिए आगे, आगे ध्यान दीजिए, अब आगे ध्यान दीजिए, आगे है बुआ सहेलिया माई के लिए दो साड़ियाँ लाई थी। सहेलिया माई इनके सहेली की मम्मी थी, तो उनके लिए दो साड़ी लाई थी, किंतु शाम हो जाने के कारण वह उसके घर नहीं जा सकी, क्योंकि अपने भैया के घर पहुंचते पहुंचते बुआ को शाम हो गई, इसीलिए बुआ सहेलिया माई के घर नहीं जा सकी। रात में जब भाई भौजाई ने सहेलिया माई के परिवार की कहानी सुनाई तो उसके होश उड़ गए। अब रात को बैठे खाना पीना खाते वक्त बातचीत हुआ, तो बातचीत हुआ तो सहेलिया माई के बारे में इसके भाई भौजाई जब बोले तो इनकी हालत खराब हो गया, मतलब सुनकर इनको बड़ा ही गंभीर लगा कि यह क्या हो गया है। अब देखिए हुआ क्या था वास्तविक में, हुआ ये था क्योंकि सहेलिया माई का बेटा कलेसरा, सहेलिया माई का बेटा कौन था? कलेसरा ने बुआ को विवाह के समय मिली पाँच एकड़ जमीन पर सिक्किमी बटाई का दावा ठोक दिया। अब जो बुआ को पाँच बीघा का जमीन मिला था, पाँच एकड़ का जमीन मिला था, उस पर सिक्किमी बटाई का आधा लेने का दावा ठोक दिया, केस कर दिया। कौन? सहेलिया माई का बेटा कलेसरा। अब देखिए जिस कारण केस मुकदमा तो हुआ ही, साथ साथ कलेसरा ने उसके भाई पर फरसा चला दिया। और केस मुकदमा हुआ, लड़ाई हुआ, लड़ाई में कलेसरा जो है बुच्ची दाई के भाई पर फरसा चला दिया, भोला फरसा जो होता है ना मारने के लिए जान से, फरसा चला दिया। अब देखिए फरसा चला दिया तो क्या हुआ, बीच बचाव में कलेसरा के बाप सोनेलाल की कलई कटकर जमीन पर गिर गई। अब बीच बचाव में सोनेलाल चलाता है, जो कलेसरा का पिताजी होता है उसका कलई हाथ ही कटकर गिर जाता है। कलेसरा खूनी राजनीतिक पार्टी से जुड़ा हुआ है। खूनी राजनीतिक पार्टी जो लड़ाने का काम करता है, जाति पाति करके वोट लेने का काम करता है। इन सब कारणों से गांव अग्री तथा पिछड़ी दो वर्गों में बट गया। इन्हीं सब कारणों से गांव दो भाग में बटा, अग्री जाति और पिछड़ी जाति। लेकिन बुआ यह सब अवसन्न भाव से देखती रही। लेकिन बुआ जो है ये सब बात सुनकर हैरान परेशान थी कि ये क्या हो गया है गाँव में, ठीक है। दिन के तीसरे पहर बुआ कमल पोखर की तरफ निकल पड़ी। अब दिन के तीसरे पहर मतलब शाम से थोड़ा सा पहले का समय, तो उस समय पोखर, जहाँ पोखर का नाम था कमल पोखर की तरफ निकल पड़ी तथा पोखर के ऊंचे मोहार पर खड़ी हसरत भरी नज़र से खवास टोली की तरफ देखने लगी। पोखर से जो है खवास टोली दिखाई पड़ता था, इसीलिए एकदम देखने लगी खवास टोली की तरफ, ठीक है। सहनाई एवं खुरदुक बाजे की मीठी मीठी मंगल ध्वनि की आवाज़ सुनकर लगा, अब खवास टोली से सहनाई की आवाज़ आ रही थी, सहनाई मतलब किसी का शादी हो रहा होगा, ठीक है। उनको लगा बुआ को कि यह आवाज़ सहेलिया माई के घर से आ रही है, ये ये आवाज़ जो है सहेलिया माई के घर से आ रही है। सहनाई का धुन सुनकर बुआ को रघु काका की याद आ गई। अथी सहनाई की आवाज़ सुनकर बुआ को किसकी याद आई? रघु काका की याद आ गई, क्योंकि उनकी शादी के बाद विदाई के समय काका ने समदौन की धुन बजाई थी, ठीक है, यही धुन बजाई थी शादी के वक्त, ठीक है, रघु काका। चलिए आगे बढ़ते हैं।
बड़ा रे जतन से सुग्गा रे हम पोसलौं से हो सुग्गा उड़ल आकाश, यह गाना मतलब गाए थे उसके चाचा जी, ठीक है, ये गाना। ख्वास टोली से आती सहनाई की आवाज़ से बुआ का मन अशांत सा हो गया। ख्वास टोली से जो सहनाई की आवाज़ आ रही थी इससे बुआ का मन और अशांत हो गया, ठीक है। उन्हें अपने भतीजा से पता चला कि सहेलिया माई की पोती की शादी है। अब भतीजा मतलब जो बुआ थी उनकी जो भतीजा था उससे पता चला कि ख्वास टोली में सहेलिया माई की पोती की शादी है, ठीक है, ध्यान दीजिए। उस शादी में शामिल होने के लिए उनका मन उद्विग्न हो उठा। किसका? सहेलिया, सॉरी लीलावती का मन कि हम भी उस शादी में शामिल होंगे, क्योंकि आपको पता है कितना बचपन से कितना रिश्ता रहा है सहेलिया माए कोई अपना माँ मानती थी, तो आप समझ सकते हैं। और शाम के समय कांख में साड़ी दबा कर उसके घर चल पड़े। शाम के समय कांख में साड़ी दबा करके लीलावती सहेलिया माई के घर तरफ चलते। सोचिए कितना खतरनाक झगड़ा हुआ था। फिर भी पहुंचने पर उसने देखा कि आंगन गांव की औरतों एवं बच्चों से भरा हुआ था। आंगन जो है गांव की औरतों और बच्चों से भरा हुआ था। गीत नाद हो रहा था, मतलब गीत उत बज रहा था। शादी के समय में आपको पता है गीत तो बजता ही है, तो ये सारा चीज़ हो रहा था। देखिए, ओसरे पर पंजों के बल बैठी सहेलिया माई को लीलावती ने पहचान लिया। पंजे के बल ओसरे पर बैठी हुई थी सहेलिया माई, जिसको लीलावती पहचान ली। वह चुपके से उसके पास गई। कौन? लीलावती, और पैरों पर गिर पड़ी। लीलावती सहेलिया माई के पैरों पर, लेकिन आंखों का मंद ज्योति के कारण वह पहचान न सकी। अब बुजुर्ग हो चुकी थी सहेलिया माई, तो आंख की रोशनी आपको पता है बुजुर्ग आदमी कम दिखाई पड़ता है, तो नहीं देख पहचान पाई इसको, बुच्ची दाई को नहीं पहचान पाई। देखिए आगे, लीलावती ने अपना परिचय देती हुई कहने लगी, लाल बाबू की बेटी बुच्ची दाई हूँ। लीलावती अपना परिचय दे रही कि मैं हूँ लाल बाबू की बेटी बुच्ची दाई हूँ, सहेलिया माई मुझे पहचानो। तो सहेलिया माई उसे पहचानी। सारे लोग उन्हें देख स्तब्ध थे, मतलब हैरान थे कि इतनी झगड़ा के बाद आ कैसे गया। क्या आजकल के आपको पता है, आजकल लड़कियां लड़ लेती है, भाई लड़ा है तो उसके हिस्सा पर ससुराल लड़ने के लिए आ जाती है। लेकिन यहाँ पर देखिए सहेलिया बुच्ची दाई को देखिए, लीलावती को झगड़ा हुआ है, झगड़ा को निपटाने ये मिलने चल गई, झगड़ा को छोड़ करके। आजकल की लड़कियाँ क्या करती है, झगड़ा हो गया तो अपने ससुराल से लड़ने के लिए आती है, एक मम्मी का पार्टी लेकर लड़ने के लिए, ठीक है, ध्यान दीजिए। उन्हें देख स्तब्ध थे, सहेलिया माई के सूखे स्तनों में जैसे दूध उतर आया। अब जैसे ही देखा लीलावती को सब हैरान थे कि क्योंकि कोई सोच नहीं सकता था कि इतना झगड़ा के बाद, खून होने के बाद कोई आ सकता है, तो क्योंकि इसी से सतत दूध पीकर वह पली बढ़ी थी। सहेलिया माई को ऐसा एहसास हुआ कि उसके स्तन में दूध आ गया है, क्योंकि इसी स्तन से दूध पी करके लीलावती बड़ी हुई। सोच लीजिए कितना हैरान कर देने वाली बात है। अब आगे बढ़ते हैं। आगे है टोले के लोग बुच्ची दाई को देखने उमड़ पड़े, मतलब सभी का भीड़ आ गया। सोनेलाल भराई आवाज में कहने लगा कि तुम्हारे आने से जीवन धन्य हो गया। सोनेलाल मतलब भराई आवाज में रोना, रोने वाला जो आवाज होता है कि तुम्हारे आने से जीवन धन्य हो गया। कलेसर उनके पैरों पर गिरकर अपने किए पर पश्चाताप करके आंसू बहने लगे। कलेसर जो सहेलिया माई का बेटा था वो बुच्ची दाई के पैरों पर गिरकर अपने को पछतावा कर रहा था कि हमसे गलती हो गया। अब आगे देखिए, आपको पता है झगड़ा जो होता है ना, झगड़ा झगड़ा किसी भी बीमारी का इलाज नहीं होता है, इलाज शांति से रहकर करना पड़ता है। वहाँ का वातावरण इतना प्रेममय हो गया कि कुछ क्षण के लिए उस आंगन का सब कुछ ठहर गया। अब इसी हाल में सारे लोग वहाँ पर उसको देखने के लिए पहुँच गए और इतना अच्छा वातावरण हो गया कि मानो कि सब रुक सा गया हो। ठीक है, बारात आई, विवाह की विधियाँ चलती रही, बुच्ची दाई भी औरतों की झुंड में बैठी विवाह के भूले बिसरे गीत रात भर गाई। अब देखिए, बारात आई, विवाह का माहौल बना, सारी औरतों के भीड़ में बुच्ची दाई भी बैठकर गीत गाने लगी। सोच लीजिए, अब अगले दिन बुच्ची दाई जब अपने भैया के घर लौटने को तैयार हुई तो पूरे टोले के लोग से घिरी हुआ आम बगान के इस पार तक आई। अब अगले दाई अगले दिन जो है बुच्ची दाई अपने भैया के घर वापस आ रही थी तो खवासिन टोले से सारे महिला पुरुष जो भी है बुच्ची दाई को छोड़ने पोखर तक आई थी। ठीक है, इधर बबुआन टोले के लोग तथा भाई भौजाई एवं भतीजे एकाटक इसी तरफ देख रहे थे। अब बबुआन टोले के लोग बुच्ची दाई के भैया भतीजे और जो भी आस पड़ोस के थे सभी पोखर पर से देख रहे थे कि बुच्ची दाई कब आएगी। इस समय बुच्ची दाई पूर्ण देहातीन लग रही थी। पूर्ण देहातीन का मतलब हुआ कि गांव से लग नहीं रही थी कि शहर से आई है, ऐसी देहातीन लग रही थी। ठीक है, चेहरे पर परम परम उपलब्धि की अपूर्व आभा छिटक रही थी। बुच्ची दाई को लग रहा था कि हम बहुत बड़ा काम करके आए हैं। ठीक है, दूसरे दिन सुबह में भैया ने जब उसकी पाँच एकड़ जमीन की बात चलाई तो लीलावती ने कहा कि इस बार इस जमीन का कोई निर्णय करके जाऊंगी। लीलावती से अगले दिन पाँच एकड़ ज़मीन की जब बात उसके भैया लीलावती के भैया चलाई तो लीलावती बोली कि अगले बार इस ज़मीन का इस बार कुछ ना कुछ करके जाएंगे, क्योंकि इस ज़मीन के कारण आए लोग कारण आप लोग भी परेशानी में रहते हैं। इस ज़मीन के कारण भैया को बोले कि आप लोग परेशान रहते हैं। भैया ने ज़मीन के सारे कागजात तथा हाल में कटाई गई रसीद लीलावती को सुपुर्द कर दिया, क्योंकि लीलावती का ज़मीन था दे दिया। आजकल के भाई वैसा मिलता कहाँ है। ठीक है, देखिए बहन लीलावती ने हाथ में कागजात लिए मुस्कुराकर बोली, आपसे वचन चाहती हूँ भैया। अब कागजात ले लिया और कहा भैया आपसे वचन चाहती हूँ, आप हमको पहले वचन दीजिए। अब सोचिए क्या वचन मांगने वाली है। अब लीलावती वचन मांग रही है भैया से, वचन दीजिए भैया। तो अब यहाँ पर देखिए, आप वचन दीजिए कि दान में मिली ज़मीन का जो मैं करूँगी उसे आप लोग मंजूर कीजिएगा। अब लीलावती बोलती है कि ये जो ज़मीन पिताजी मुझे जान दान में दिए थे इसका मैं जो कुछ करूं आप लोगों को मंजूर करना होगा। ठीक है, भैया ने उत्तर देते हुए कहा तुम जो फैसला करोगी हमें मंजूर होगा। लीलावती ने कहा, अब देखिए भैया का तुम्हारा ज़मीन है, तुम जो फैसला करो हमें मंजूर होगा, हमको क्या दिक्कत, तो अपना ज़मीन कुछ करो। तो लीलावती ने कहा यह ज़मीन सहेलिया माई को रजिस्ट्री करना चाहती हूँ, यह ज़मीन जो है इस ज़मीन को मैं सहेलिया माई को देना चाहता हूँ, क्योंकि इसी के वजह से तो विवाद है। अब सोच लीजिए कितना दिल का खुला, पाँच एकड़ ज़मीन किसी को मुफ्त में दे देना, क्योंकि उसका दूध पीकर जिंदगी पाई थी। अब लीलावती बोलती है कि यह ज़मीन सहेलिया माई को देना चाहती हूँ, क्योंकि सहेलिया माई का ही दूध पीकर मैं इतनी ये जीवन पाई हूँ। सहेलिया माई और उसका कलेसर कल फारबिसगंज रजिस्ट्री ऑफिस में मिलेंगे।
अब कलेसर और सहेलिया माई कल फारबिसगंज रजिस्ट्री ऑफिस में मिलेंगे। भाई ने बहन का मान रखने के लिए फारबिसगंज जाने के लिए तैयार हो गए। अब भाई जो है बहन का मान सम्मान इज्जत रखने के लिए फारबिसगंज पहुंच जाने के लिए तैयार हो गए ताकि कलेसर के नाम पर जमीन को लिखा जा सके। ठीक है, देखिए भैया के खादी के कुर्ते की जेब में पिस्तौल की जगह जमीन के कागजात थे। अब देखिए क्या परिवर्तन आया। पहले पिस्तौल था लेकिन अब पिस्तौल के जगह पर जमीन के कागजात थे। लीलावती को ऐसा लग रहा था जैसे दूध की कोई उमगी हुई उजली नदी और उस नदी से वह ऊब डूब नहा रही है। और लीलावती को लग रहा था कि मानो दूध की नदी, वह रेत नहीं, वह नदी दूध से भरी हुई है और वह उब डूब करके उस नदी में नहा रही है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका ये चैप्टर खत्म हुआ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए। चलिए अब हम लोग इसके प्रश्न उत्तर को जानते हैं। के बाहर लगी जीप को देखकर लीलावती के मन को ठेस क्यों लगी? तो उत्तर देखते हैं। लीलावती को यह आशा थी कि मुझे लेने गांव से बहुत लोग आए होंगे, लेकिन गांव के सभी लोगों की जगह केवल भैया, भतीजे, सुरेश, नरेश और एक अपरिचित को देखकर वह कर्तव्य विमूढ़ हो गई। अपनी आगवानी में इन सब को आया देख लीलावती को ऐसा लगा जैसे सूखी प्यासी धरती पर बादल बरस गए। ठीक है, क्योंकि उसे उम्मीद थी कि उसकी आगवानी में वही गांव की पुरानी टप्पर वाली बैलगाड़ी या ओहार वाली बैलगाड़ी आई होगी, लेकिन बदलते समाज के बदलते वातावरण से वह खिन्न थी, उसे इसी कारण से ठेस लगी। ठीक है, लीलावती को दुख हुआ क्योंकि उसे आशा थी कि बैलगाड़ी हमें रिसीव करने आएगी, क्योंकि शहर में तो लीलावती बहुत गाड़ियां चढ़ी होगी। गांव शहर से किस प्रकार भिन्न होता है वर्णन करें। देखिए, गांव सिर्फ अपने माँ बाप या भाई भौजाई का घर नहीं होता, पूरा गांव होता है। शहर में ये बातें नहीं है, किसी को किसी से मतलब नहीं रहता, यही गांव और शहर में विभिन्नता पाई जाती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपका है तीसरा। तीसरा प्रश्न है, बुच्ची दाई सुनने में लीलावती को आनंद त्रेक की अनुभूति क्यों होती है? तो उत्तर होगा, पिस्तौल जेब में रखते हुए नरेश को जब बुच्ची दाई ने टोका तो नरेश ने बड़े सहज ढंग से इसमें अचरज की क्या बात है बुच्ची दाई कहकर टाल देता। नरेश इसके बड़े भाई हैं। ठीक है, इस बुच्ची दाई के उच्चारण में जो प्रेम आहाद की भावना है उसे लीलावती को आनंद अतिरेक की अनुभूति होती है। बचपन में होता है ना, प्यार से किसी के नाम को पुकारता है तो बहुत खुश खुशी मिलती है, तो वही लीलावती को आनंद आता है। ठीक है, अगला प्रश्न आपका है चौथा, बुच्ची दाई को सबसे ज़्यादा किसकी याद आती है और क्यों? तो उत्तर होगा, बुच्ची दाई को सबसे ज़्यादा याद आ रही है सहेलिया माँ, क्योंकि माँ कहती थी कि सहेलिया माँ खवासीन नहीं, तुम्हारी दूसरी माँ है, इसी ने तुमको अपना दूध पिलाकर पाला पोसा। ठीक है, आगे देखिए, आगे आपका पांचवा प्रश्न।
पांचवा प्रश्न आपका है, गांव में Lilavati phone, fridge, TV, VCD की जगह क्या देखना चाहती है? तो इसका उत्तर होगा, लीलावती को आधुनिक विलासिता की सारी चीज़ें मुंबई में, मुंबई में तो खास करके सभी चीज़ उपलब्ध रहते हैं। वह तो नैहर की पहले वाली असुविधाओं के लिए तरस रही है। पहले जो असुविधा थी तो वही सारी असुविधाओं के लिए तरस रही है। सखी सहेलियाँ, नदी पोखर, खेत खलिहान, टोले पगडंडियाँ, नाथ बाबा का थान, राजा सलहेश का गहबर, बुढ़ियाबारी, ब्रह्म बाबा का मंदिर, यही सब देखने को लीलावती की इच्छा है। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका छः नंबर का, ध्यान से देखिए। छः नंबर में है, प्रस्तुत कहानी में प्रयुक्त उन तथ्यों को एकत्रित करें जिससे ग्रामीण जीवन का चित्र उभरता है। मतलब ऐसे तथ्य के बारे में बताना है जिससे ग्रामीण जीवन का चित्र उभरता है, ग्रामीण जीवन के बारे में पता चलता है। ठीक है, देखिए कहानी में प्रयुक्त टप्पर वाली बैलगाड़ी या ओहार वाली बैलगाड़ी, नदी पोखर, खेत खलिहान, पगडंडी, नाथ बाबा का थान, काठ का पुल, ब्रह्म बाबा का मंदिर आदि का इतना सुंदर वर्णन है कि ग्रामीण जीवन का चित्र उभरता नजर आता है। मन में ग्रामीण लगता है कि गांव का ही बात हो रहा है। सातवां प्रश्न, सातवां प्रश्न है, बुच्ची दाई जब सहेलिया माई से मिलने पहुंची तो सबको अचरज क्यों हुआ, वहां के दृश्य का वर्णन करें। उत्तर हुआ, सारे अवरोधों को पार कर जब बुच्ची दाई शादी के अवसर पर सहेलिया माई के आंगन में पहुंची तो सबको घोर आश्चर्य हुआ, क्योंकि वातावरण तो गोली पिस्त-, गोली पिस्तौल और मामला मुकदमा तक का हो चुका था। लेकिन बुच्ची दाई के पहुंचते ही सारा खवास टोली स्तब्ध रह गया, चौंक गया कि गोली बंदूक वाला लड़ाई था, यहाँ पर आ गई। बताइए, सहेलिया माई के सूखे स्तनों में जैसे दूध उतर आया। मतलब सब वहाँ पर अचरज मान रहे थे कि इतनी विवाद के बाद कैसे लीलावती आ सकती है। ठीक है, लीलावती सहेलिया माई के सीने में अपना चेहरा छिपाए देर तक सुबक सुबक कर रोती रही। बाढ़ के पानी सी यह खबर पूरे सोलकन टोले में फैल गई। समूचे टोले के लोग लीलावती को देखने उमड़ पड़े। जिंदगी की ऐसी सार्थकता लीलावती को कभी महसूस नहीं हुई थी। भीतर जैसे आहादा का सागर उमड़ रहा था। लीलावती बहुत खुश महसूस हो रही थी, कर रही थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न आपका, आठवां प्रश्न है, लीलावती खवास टोली और बबुआन टोली को तबाह होने से किस प्रकार बचा लेती है। देखिए, विनाशकारी वातावरण में लीलावती ने सोलकन टोला टोली में शादी के अवसर पर पहुंचकर जिस तरह सामाजिक माहौल में परिवर्तन लाया वह प्रशंसनीय नहीं, अनुकरणीय भी है। ठीक है, उसके व्यवहार से सोनेलाल के बेटे कलेसर ने लीलावती के पैर छूकर कसम खाई कि आज के बाद यह हाथ नहीं उठेंगे। क्योंकि एक व्यक्ति के बढ़ने से ही, देखिए समस्या का समाधान कब होगा, जब सभी बढ़ेंगे। तो एक व्यक्ति आगे बढ़ा फिर सब पीछे पीछे, भूल चूक माफ कर दे। इस तरह सामाजिक सौहार्द बनाकर लीलावती ने समाज को तबाह होने से बचा लिया। अगला प्रश्न नौ नंबर का प्रश्न आपका है, लीलावती अपनी पाँच एकड़ जमीन भैया को देकर सहेलिया माई के नाम करने का फैसला क्यों करती है? देखिए, भैया से लेकर के सहेलिया माई, देखिए लीलावती के विवाह के समय उसके पिता ने, लीलावती के पिता ने पाँच एकड़ जमीन दान में दी थी। होता है ना, दान में देता, आजकल दहेज कहते हुए दान दहेज। वही जमीन गांव की बिरादरी के बीच बैकवर्ड फॉरवर्ड की लड़ाई का विषय बन गया था। ठीक है, गांव में अमन चैन रहे, शांत वातावरण रहे, सब मिलजुल कर रहे, इसी उद्देश्य को लेकर लीलावती ने अपने भाई भतीजे से वचन लेकर वह पाँच एकड़ जमीन सहेलिया माई के नाम करती है, यह कहकर कि दूध का मोल कौन दे सकता है, झगड़ा हमेशा हमेशा के लिए खत्म करने ही उद्देश्य है। ठीक है, आपका दसवां प्रश्न है, गांव में दंगा भड़कने का मुख्य कारण क्या है? तो उत्तर होगा, शहर के लोग मौज मस्ती की जिंदगी बिताते हैं, वहीं गांव में गरीबी बेरोजगारी की भयानकता है, लोग पारिवारिक बोझ से तंग रहते हैं, उस पर सरकारी नीति का अखाड़ा आरक्षण दंगा भड़काने में सहायक होता है। ठीक है, सरकारी नीति से आरक्षण ये सब क्या है, दंगा भड़काने का कार्य होता है। चलिए आगे आपका ग्यारह का कौन नंबर है, तुम्हारी जो पाँच एकड़ जमीन है वह तो समझो गिद्धों के लिए मांस का लोथरा बनी हुई है। इसका व्याख्या देखिए, प्रस्तुत पंक्तियां रामधारी सिंह दिवाकर द्वारा लिखित सूखी नदी पुल शीर्षक पाठ से लिया गया है या उद्धृत। इसमें लेखक दिवाकर जी ने सामाजिक वैमनस्यता के को बड़े ही सजीव ढंग से चित्रित किया है। इनका मानना है कि सारी बुराइयों की जड़ संपत्ति है, इससे असंतोष बढ़ता है, वैमनस्यता आती है, लोग मार काट करते हैं, आपसी भाईचारा समाप्त होता है। ठीक है, आगे देखिए इसी प्रश्न का उत्तर है, थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि वर्णन वाला है। ठीक है, इस प्रसंग में लीलावती के भाई द्वारा पिस्तौल रखने के सवाल पर उनके भाई का यह कथन, समय ही ऐसा आ गया है बच्ची दर, अपनी सुरक्षा के लिए यह सब रखना पड़ता है। गांव अब पहले वाला गांव नहीं रहा, जब से आरक्षण लागू हुआ है बैकवर्ड फॉरवर्ड की दुर्भावना बुरी तरह फैल गई है। गांव में जातियों के अलग अलग संगठन बन गए हैं, निजी सेनाएं हो गई है, जमीन जायदाद को बचा पाना मुश्किल हो गया है। तुम्हारी वाली पाँच एकड़ जमीन वह तो समझो गिद्धों के लिए मांस का लोथरा बनी हुई है। इसी संदर्भ को दर्शाता है। मतलब बैकवर्ड फॉरवर्ड की लड़ाई में नीची ऊंची जाति में होता है ना, नीचो नीची जाति का होता है, उनके पास कम ज़मीन हो तो आरक्षण के कारण ऊंची जाति के ज़मीन को छेक लिया जाता है। तो अलग अलग कानून है, अलग अलग जगह पर जो भी चीज़ें हैं, तो उसी के संदर्भ में ऐसी बातें कही गई है। ठीक है, अब आपका ख नंबर प्रश्न है। ठीक है, अब ख नंबर प्रश्न है, समय ही ऐसा आ गया है बुच्ची दाई, अपनी सहायता सुरक्षा के लिए यह सब रखना पड़ता है, गांव अब पहले जैसा गांव नहीं रहा। तो उत्तर इसका होगा, प्रस्तुत पंक्तियां रामधारी सिंह दिवाकर द्वारा लिखित sukhi Nadi का पुल शीर्षक से उद्धृत है। इसमें लेखक ने इसमें लेखक ने लीलावती द्वारा उठाए गए प्रश्नों का बड़ा ही तुलनात्मक विवरण प्रस्तुत किया है। अब तुलनात्मक विवरण क्या है, ध्यान से देखिए।
लेखक ने लीलावती के द्वारा अपने भाई के जेब में रखे पिस्तौल को देखकर बड़े आश्चर्य की बात बताई है। उसे दुखद आश्चर्य होता है कि पहले जहां मेरे भैया खादी का कुर्ता पहनकर सभ्य बने रहते थे, अच्छे व्यक्ति बने रहते थे, अब उस खादी के कुर्ते में पिस्तौल आ गया है। गांव समाज देश कहाँ जा रहा है। इसी संदर्भ में भैया ने लीलावती को गांव की बदहाली के लिए राजनीतिक दलों द्वारा बैकवर्ड फॉरवर्ड की कड़ी भर्त्सना या निंदा करते हुए पिस्तौल रखने के कारणों से अवगत कराया है, मतलब बताया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका गौ नंबर का प्रश्न है, सुखी नदी का पुल पिछली बार आई थी तब नदी में पानी था और सीमेंट की पुल की जगह काठ का पुल था, कठपुल्ला। नदी सूख गई है, अब रेत ही रेत, रेत की नदी है। तो इसका देखिए उत्तर होगा, प्रस्तुत पंक्तियां रामधारी सिंह दिवाकर द्वारा लिखित सूखी नदी के पुल शीर्षक से उद्धृत है। ठीक है, इसमें लेखक ने गांव आए बदलाव का, गांव में आए बदलाव का बड़ा ही मार्मिक चित्रण किया है। लेखक ने उदाहरण देते हुए बताया है कि लीलावती तो पहले स्टेशन पर बैलगाड़ी के बदले जीप देखकर हक्का बक्का रह गई। ठीक है, अब स्टेशन पर जीप देखकर हक्का बक्का रह गई। अब उसके बाद फिर जीप में बैठकर लीलावती दोनों तरफ के भूले बिसरे टोले मोहल्ले को पीछे और भागते रूप में देखते रहती है। गाड़ी पर जैसे आप आगे की ओर चलते हैं तो लगता है ना कि गांव घर पीछे भाग रहा है। ठीक है, तभी नदी पर सीमेंट का पुल आ गया। अब नदी पर कौन सा पुल आ गया? सीमेंट का, क्योंकि पहले तो था काठ का कठपुल्ला पुल, जो उसके समय में लीलावती के समय में काठ का पुल था। बड़े आश्चर्य में लीलावती ने अपने उदास मन को इस बदलाव से अवगत कराती है। ठीक है, कि मैं जब पिछली बार आई थी तो नदी में पानी था और सीमेंट की जगह काठ का पुल था, कठपुल्ला। अब नदी सूखी हुई है और सीमेंट के पुल बने हुए हैं, सारी चीज़ें बदल गई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका घ नंबर। घ नंबर है, जीप जब दरवाजे से आगे बढ़ी तब लीलावती को ऐसा महसूस हुआ जैसे दूध की कोई उमगी हुई उजली नदी है और उस नदी में वह उबडुब रही है। इसका देखिए उत्तर होगा, प्रस्तुत पंक्तियां रामधारी सिंह दिवाकर द्वारा, ठीक है, लिखित सुखी नदी का पुल शीर्षक से उद्धृत है। लेखक ने लीलावती के द्वारा भैया को पाँच एकड़ जमीन जो लीलावती को दान में मिली थी सहेलिया माई के नाम कर देने की शपथ लेकर मजबूर कर देती है। तो अब देखिए, अब यहाँ लीलावती क्या करती है, लीलावती के भैया के पास जमीन रहता है जो लीलावती के नाम पर रहता है, क्योंकि उसके पिताजी उसको दान में दिया रहता है। अब लीलावती भैया से वादा करवा लेते हैं कि हम इस ज़मीन को कुछ भी करेंगे, आप इससे कोई मतलब नहीं रखिएगा, आपको पढ़ाए भी थे। तो वही बात इसमें बताया गया है। ठीक है, वातावरण शांत हो जाता है, झगड़ा फसाद तमाम मुद्दे सदा के लिए अवसान में चले जाते, खत्म हो जाते। उस वक्त लीलावती के भैया और भतीजे का हृदय परिवर्तन हो जाता है और फारबिसगंज रजिस्ट्री के लिए जाते समय जीप में ड्राइवर की सीट पर नरेश और लीलावती के भैया के खादी के कुर्ते में जेब में पिस्तौल की जगह जमीन के कागजात का पुलिंदा था। उस समय लीलावती को वही उपयुक्त कथन महसूस हो रहा था कि जैसे दूध की कोई उमगी हुई उजली नदी और उस पर नदी के वह उबडुब हो रही है लीलावती। ठीक है, अब देखिए अंगवा नंबर प्रश्न है। अब है सिर्फ अपना आ, अप, आ, अपना गांव अपने माँ बाप या भाई भौजाई का घर नहीं होता, पूरा गांव होता है या शहर तो है नहीं, यहाँ तो पूरा गांव रिश्ते नातों में बांटा होता है। उत्तर होगा प्रस्तुत पंक्तियाँ रामधारी सिंह दिवाकर द्वारा लिखित सुखी नदी के पुल से उद्धृत है। देखिए लीलावती तेरह चौदह वर्ष के बाद अपने नैहर लौट रही है। वातावरण बहुत बदल चुका है, लेकिन उसे पिछली सारी बातें याद आ रही। सबसे ज़्यादा याद आ रही है उसे सहेलिया माए, ठीक है, सबसे ज़्यादा याद आ रही है उसे सहेलिया माए, जिसने उसे अपने स्तन पिलाकर पाला था। वह इस बदले वातावरण में से विमुख होकर पूरे गांव को नैहर मान रही है। इसी संदर्भ में उपयुक्त तथ्य को लीलावती ने अपने भाई को समझाया। ठीक है, अगला आपका चार नंबर प्रश्न, बहुत ज़्यादा प्रश्न इसमें था, बहुत बड़ा चैप्टर है। विवाह को उल्लास भरे वातावरण में आंसुओं की यह गंगा यमुनी बाद यमुनी बाद इस बाढ़ में किसका कितना कुछ डूबा बहा कौन जाने। इसका देखिए, प्रस्तुत पंक्तियां श्री रामधारी सिंह दिवाकर द्वारा लिखित सुखी नदी के पुल शीर्षक से उद्धृत है। सामाजिक वातावरण के बिगड़े माहौल में कहीं लोग एक दूसरे के खून के प्यासे हैं। उस समय लीलावती का सहेलिया माई के पौत्री की शादी में चुपचाप सारी बाधाओं को पार करते हुए पहुंचना बड़े ही आश्चर्य की बात लगता है। सबसे आश्चर्य तो तब होता है जब लीलावती को कोई पहचान भी नहीं पाता है और किसी को इस बात का विश्वास भी नहीं होता है कि इस परिस्थिति में ऐसा भी हो सकता है। सोनेलाल, कलेसर और सभी पुरुष एवं महिलाएं लीलावती को अपलक देखती जा रही थी। लीलावती को लग रहा था कि उसके भीतर जैसे अहादा का सागर उमड़ रहा है। इसी संदर्भ में सभी ने अपने वैर भाव भुलाकर एक सुंदर शांत वातावरण बनाने की कस्में खाई, हानि लाभ को भुलाकर। देखिए, लड़ाई झगड़ा शांत करने के लिए आपको छोटा मोटा लाभ हानि को भुलाना पड़ेगा, भुलाकर सौहार्द की कस्में खाई। लास्ट प्रश्न है, शीर्षक की सार्थकता पर विचार करते हुए कहानी का केंद्रीय भाव स्पष्ट करें। बारह है, लेकिन ग्यारह में चौथा प्रश्न था पाँच, तो सत्रह प्रश्न हो जाता है। यूँ तो दिवाकर की कहानियाँ आज़ादी के बाद भीतर से बदलते और टूटते हुए गांव की पीड़ा की ऐसी कहानियाँ हैं जो गांव पर लिखी जाने वाली कहानियों से थोड़ा भिन्न है। पिछली दस शताब्दियों में दशाब्दियों में गांव का जो नौकरी पेशा वर्ग शहरों का अधिवासी हो गया है, उस वर्ग के संस्कार की जड़ें गांव में फैली है। मतलब बाहर जो नौकरी करने जाता है गांव से ही जाता है, लेकिन शाखाएं और फूल पत्ते शहरी आसमान में लहलहाते हैं। इस वर्ग का अंतर्विरोध गांव के जीवन का वह अंतर्विरोध है जो शहरी जो शहरी संसर्ग से उत्पन्न हुआ है। इस रूप में दोनों पक्षों का व्यक्ति और समाज जिस जगह टूटता है, लेखक की कहानियाँ उसी जगह से आकार ग्रहण करती है। इसलिए इस कहानी का सटीक नाम sukhi Nadi ka pul है और इसकी सार्थकता तथा केंद्रीय भाव ग्रामीण परिवेश में आई गिरावट की ओर इंगित करा करता है, इसे सुधारने का अवसर भी प्रदान करता है। तो ये चैप्टर आपका खत्म हुआ, ठीक है, ये चैप्टर आपका खत्म हुआ।
ये जो Chapter आपका था Chapter नंबर 11 जिसका नाम था sukhi Nadi का पुल, आपको पूरा Chapter समझाया, प्रश्न उत्तर बताया। विडियो अच्छी लगी तो विडियो को लाइक करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक्स फॉर वाचिंग, प्ले लिस्ट जरूर देखिएगा। धन्यवाद।